Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं शादियों वाले वेज कटलेट्स। जी हाँ, सभी को ये बहुत पसंद आते हैं और इसे बनाना हो गया है बहुत आसान। तो चलिए फिर देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं ये बढ़िया सी रेसिपी अपने घर पर आसानी से किस तरह से बनाएंगे। तो इसके लिए फ्रेंड्स मैंने लिए हैं कुछ वेजेस, देख लेते हैं। तो मैंने उबले हुए आलू लिए हैं चार, लेकिन यहाँ पर मैंने दो रखे हैं, बाद में और ऐड कर देंगे स्पेस कम होने की वजह से। साथ में मैंने लिया है पत्ता गोभी कट करके, और ये है शिमला मिर्च, साथ में मैंने लिया है कटी हुई गाजर, और ये है फूल गोभी कटी हुई। साथ में मैंने लिया है लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट, और ये है बीट रूट यानी कि चुकंदर। तो ये सभी वेजेस की क्वांटिटी मैंने आधा आधा कप के करीब रखी है, क्योंकि आलू की क्वांटिटी सबसे ज़्यादा होनी चाहिए फ्रेंड्स, इसलिए मैंने बड़े चार आलू लिए हैं बॉयल करके और उन्हें मैश करके। तो अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से कर देंगे मिक्स। फ्रेंड्स, ये वेजेस डालना बहुत ज़रूरी है और बीट रूट से कलर बहुत बढ़िया आता है, इसलिए आप इसी तरह से वेज कटलेट बनाइए। शादियों वाले आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे, पेट भर जाएगा लेकिन मन नहीं भरेगा। अब मैं इसमें बाकी के आलू भी देखिए मैंने मिक्स कर दिए हैं, जो दो आलू मैंने साइड पर रखे थे। अब डालेंगे इसमें कुछ मसाले, जिसमें मैंने लिया है लाल मिर्च का पाउडर यानी रेड चिली पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग लिया है नमक यानी कि सॉल्ट, और यह है कैरम सीड्स यानी कि अजवाइन आधा चम्मच से थोड़ा सा कम है। साथ में लिया है मैंने आधा चम्मच साबुत जीरा और एक चम्मच मैंने लिया है कसूरी मेथी। अब इन्हें भी अच्छी तरह से कर लेते हैं मिक्स। ये सभी मसाले इसमें जाएंगे और इन्हीं से आएगा बढ़िया सा फ्लेवर। तो और मसाले मैं इसमें कोई भी ऐड नहीं करूँगी फ्रेंड्स। और देखिए अब ये मैं थोड़ा सा मैंने ज़्यादा बनाया है मिक्सचर, क्योंकि मैं इसके परांठे भी बनाने वाली हूँ, तो थोड़ा सा मिक्सचर इसका मैं निकाल लूँगी साइड पर। तो उन परांठों की रेसिपी भी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी फ्रेंड्स। तो चलिए निकाल लेते हैं। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, अब हम इसमें डालेंगे बाइंडिंग के लिए एक बड़ा चम्मच भरकर बेसन, तो डाल देते हैं। और दो चम्मच के करीब मैं इसमें डालूंगी अरारोट। आप कॉर्नफ्लावर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तो हलवाई तो अरारोट का ही इस्तेमाल करते हैं। तो लीजिए मैंने दो बड़े चम्मच डाल दिए इसमें अरारोट। अब इन्हें करेंगे अच्छी तरह से मिक्स। देखिए पानी वगैरह इसमें को कुछ भी हमें ऐड नहीं करना है, वेजीज में ही काफ़ी मॉइस्चर होता है, उन्हीं की वजह से ये अच्छी तरह से बाइंड हो जाएंगी सभी चीज़ें। तो आप डो की फॉर्म में ले आइएगा इसे पहले।
तो बहुत ही इजी रेसिपी है, बहुत ही झटपट से बनने वाली रेसिपी है। बस वेजीज आपको काट कर लेनी है फटाफट से, उबले हुए आलू। ये देखिए मैंने डो बना लिया ना। अब आप इसे कोई भी शेप दे दीजिए फ्रेंड्स कटलेट की, जो भी आपको पसंद है। तो जो मेरे हाथों से बन जाएगी मैं वही शेप इसे दे दूंगी। ऑयल मैंने गर्म होने के लिए साइड पर रख दिया है फ्लेम ऑन करके कढ़ाई में। तो देखिए कोई भी शेप हम इसे दे देंगे और ज़्यादा मोटा नहीं रखना है हमें कटलेट को, थोड़ा छोटा छोटा ही बनाएंगे ताकि अंदर तक वेजीज पक जाएं, सभी चीज़ें पक जाएं। और जो हमने अरारोट और बेसन डाला है वो भी अच्छी तरह से पक पकना ज़रूरी है फ्रेंड्स, तभी कटलेट्स हमारे टेस्टी लगेंगे। तो ये देखिए मैंने सिंपल सी शेप दे दी है, कोई ज़्यादा कुछ नहीं किया है। आपको जो भी पसंद है शेप आप इसे दे सकते हैं। तो लीजिए इसी तरह से मैं सारे बनाकर रख लेती हूँ और फिर करते हैं इन्हें फ्राई। तो लीजिए सारे कट कटलेट्स मैंने तैयार कर लिए हैं। ऑयल भी अच्छा गर्म होने के बाद, हाई फ्लेम पर गर्म होने के बाद मैंने लो टू मीडियम कर दिया है इसका फ्लेम और अभी हम इसमें डालेंगे और फ्राई करेंगे इन्हें अच्छी तरह से। देखिए जब ये अच्छी तरह से फ्राई हो जाते हैं ना तो अपने आप ऊपर आ जाते हैं, तैरने लग जाते हैं। समझ लीजिए आपके कटलेट्स बिल्कुल फ्राई हो चुके हैं। और देखिए हाई फ्लेम एक बार करके इसे ऑयल को गर्म कीजिए, उसके बाद लो टू मीडियम कीजिए, उसके बाद आराम आराम से इसे पकाइएगा क्योंकि अंदर तक वेजिस पकनी चाहिए और जो हमने बेसन और अरारोट डाला है वो भी पकना चाहिए, तभी इसका टेस्ट बढ़िया आएगा फ्रेंड्स। तो ट्राई ज़रूर कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आने वाले हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स ये ऊपर आ गए हैं ना, इसका मतलब ये अच्छी तरह से अंदर से पक चुके हैं। बस इसे उलट पलट करते हुए फ्राई कर लीजिए एक मिनट के लिए और। और खुशबू इतनी ज़बरदस्त आती है फ्रेंड्स कि दूर दूर तक इसकी खुशबू जाती है। तो सभी कहेंगे कि आज यहाँ क्या पक रहा है। तो ये देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया, निकाल लेते हैं इसे टिश्यू पेपर के ऊपर। तो इसी तरह से मैं बाकी के भी फ्राई कर लूँगी और फिर मैं आपको दिखाती हूँ फ्रेंड्स। मुंह में आ रहा है पानी ज़बरदस्त। तो लीजिए सभी कटलेट्स तैयार है हमारे वेज कटलेट्स। तो एक हम टेस्ट भी करके देख लेते हैं कि किस तरह का टेस्ट आया है इसका। तो चलिए मैं तो टोमेटो केचप के साथ इसे सर्व कर रही हूँ, आप इसे हरी चटनी के साथ भी खा सकते हैं, जो भी डिप आपको पसंद है उसके साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी हमारे ये वेज कटलेट्स बने, बिल्कुल शादियों वाले जो हम खाते हैं ना वही टेस्ट इसका आया है। आप ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आने वाले हैं, आप इसे बार बार खाएंगे। तो चलिए दोस्तों फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।